Welcome back to my channel viewers. आज की इस वीडियो में हम लोग अक्षांश और देशांतर रेखाओं के बारे में पढ़ेंगे। बेसिकली हम लोग ग्लोब पढ़ेंगे, ठीक है। ग्लोब में जो अक्षांश रेखाएं होती हैं, देशांतर रेखाएं होती हैं, उसको समझेंगे। भारत की स्थिति क्या है ग्लोब पर, उसको जानेंगे। साथ ही साथ दिन और रात होने का क्या कारण है उसको भी समझेंगे। कर्क रेखा है, मकर रेखा है, इन सभी को आज पढ़ने वाले हैं। अगर आप REET की प्रिपरेशन कर रहे हैं, Super TET की प्रिपरेशन कर रहे हैं या अदर कोई भी कंपटीशन एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं, किसी भी स्टेट की टेट की प्रिपरेशन कर रहे हैं, तो आप इस वीडियो को ज़रूर देखें। चलिए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। देखिए, चैप्टर है ग्लोब। ग्लोब के अंदर हम लोग को पढ़ना है कि अक्षांश क्या होते हैं, देशांतर क्या होता है। देखिए, ग्लोब क्या होता है। ग्लोब पृथ्वी का एक छोटा मॉडल होता है जो आपने देखा भी होगा। यहाँ पे मैंने पिक्चर भी बनाई हुई है ग्लोब की, ठीक है। ये है ग्लोब। यहाँ पे आपको शो हो रहा होगा अक्ष, धुरी, जिसे एक्सिस कहते हैं इंग्लिश में। अब देखिए कारण क्या होता है दिन और रात का, यहीं पे हम लोग पहले समझ लेंगे, उसके बाद अक्षांश और देशांतर को समझेंगे। दिन और रात होने का क्या कारण होता है, जैसे कि मानिए ये है सूरज, ठीक है, ये बीच में होता है सूरज, सूरज से निकल रही है रोशनी और चारों ओर क्या होते हैं, प्लैनेट्स होते हैं। मानिए ये है सूरज और यहाँ पे है अर्थ। अब ये सूरज से रोशनी निकली, जिन जिन राज्यों में ये सूरज की रोशनी पड़ती है वहाँ पे दिन होता है, लेकिन इस एरिया में तो अंधेरा ही होगा ना, इन एरिया में रात होती है और इस एरिया में क्या होता है, दिन होता है। लेकिन जो पृथ्वी होती है वो 24 घंटे में एक बार अपने अक्ष पर रोटेट करती है और किस डायरेक्शन में रोटेट करती है, पश्चिम पश्चिम से पूर्व की ओर, इसको भी ध्यान रखिएगा, ठीक है। तो जब ये अर्थ रोटेट करेगा तो ये हिस्सा इधर आ जाएगा और ये हिस्सा इधर चला जाएगा, तो जिस हिस्से में रात थी वहाँ दिन हो जाएगा और जिस हिस्से में दिन था वहाँ रात हो जाएगा। तो यही कारण होता है दिन और रात का। अब इसको हम लोग एक बार पढ़ भी लेंगे, यहाँ पे डायरेक्शन भी देख लीजिए एक बार। ये है नॉर्थ, ये है साउथ, ये है वेस्ट और ये है ईस्ट, ठीक है। यहाँ पे देखिए, The earth rotates on its axis from west to east once in 24 hour. This movement causes day and night. पृथ्वी 24 घंटे में एक बार पश्चिम से पूर्व की ओर अपनी धुरी पर घूमती है। यही गति दिन और रात का कारण बनता है। I hope आपको समझ में आया होगा कि किस वजह से दिन और रात होती है। जिस एरिया पे, जिस राज्यों में सूरज की रोशनी पड़ती है वहाँ पे दिन हो जाता है, लेकिन ये पृथ्वी जैसे ही रोटेट करती है तो ये हिस्सा इधर हो जाता है और ये हिस्सा इधर हो जाता है। तो जहाँ पे दिन था वहाँ पे अब रात हो जाएगी और जहाँ पे रात है वहाँ पे अब दिन हो जाएगा।
समझेंगे अक्षांश रेखाओं के बारे में, LATITUDE जिसे इंग्लिश में कहते हैं। आपने ग्लोब देखा होगा, ग्लोब में आपने देखा होगा ऐसे ऐसे रेखाएं होती हैं, ऐसे ऐसे रेखाएं होती हैं। तो देखिए अक्षांश रेखा कैसे होती है। अक्षांश रेखा ग्लोब पर जो इस तरह की रेखाएं होती हैं ये आपकी अक्षांश रेखाएं होती हैं। ठीक है, अब देखिए यहाँ पे मैंने मॉडल बनाया हुआ है। ठीक है, ये एक अर्थ है। ठीक है, ये क्या है, ये एक अर्थ है। अब इस अर्थ पर ये जो ऊपर का हिस्सा है ये होता है नॉर्थ पोल, नॉर्थ यानी कि उत्तर। ठीक है, ये होता है नॉर्थ उत्तर, ये होता है साउथ दक्षिण, ये होता है ईस्ट यानी कि पूर्व, ये होता है आपका वेस्ट यानी कि पश्चिम। ठीक है, इस डायरेक्शन को ध्यान रखिएगा, ऊपर होता है उत्तर, नीचे होता है दक्षिण, ये होता है पूर्व और ये होता है पश्चिम। तो ऊपर का जो हिस्सा हुआ वो आपका कहलाएगा ये हिस्सा, ये हो जाएगा नॉर्थ पोल। ठीक है, यानी कि उत्तरी ध्रुव। नीचे हो जाएगा आपका ये हिस्सा हो जाएगा साउथ पोल यानी कि दक्षिण, दक्षिणी ध्रुव। ठीक है, और ऊपर का जो ये हो जाएगा, ये आपका ये जो गोलार्ध है ये गोलार्ध हो जाएगा उत्तरी गोलार्ध जिसे नॉर्थ हेमिस्फीयर कहते हैं इंग्लिश में, और नीचे का हिस्सा हो जाएगा दक्षिणी गोलार्ध जिसे इंग्लिश में कहते हैं साउथ हेमिस्फीयर। इतना तो आपको पता होना चाहिए। ठीक है, तो अब ये ग्लोब है, ये जैसा कि मैंने आपको बताया ये रेखाएं अक्षांश रेखाएं होती हैं। ठीक है, तो यहाँ पे बीच में आप देख रहे होंगे एक रेखा जा रही है, ये जो रेखा होती है ये ज़ीरो डिग्री अक्षांश रेखा होती है, जिसे क्या कहते हैं, जिसे कहते हैं इक्वेटर, विश्व, विषुवत रेखा हिंदी में कहते हैं, इंग्लिश में कहते हैं इक्वेटर और हिंदी में कहते हैं विषुवत रेखा, भूमध्य रेखा। ये रेखा जो ज़ीरो डिग्री अक्षांश होती है यही आपकी विषुवत रेखा, भूमध्य रेखा होती है, इक्वेटर होता है। ये रेखा पृथ्वी को दो बराबर भागों में बांटती हैं। ठीक है, जैसा कि आप देख रहे होंगे ये पृथ्वी है, ये जो ज़ीरो डिग्री अक्षांश है ये रेखा जिसे इक्वेटर और विषुवत रेखा कह रहे हैं, ये रेखा पृथ्वी को दो बराबर भागों में बांट रही है। अब ये ग्लोब है, ग्लोब में एक तो अक्षांश रेखा होती नहीं है, बहुत सारी होती हैं। तो ये कुल कितनी होती हैं ये कैसा पता, ये कैसे पता करेंगे? देखिए अगले डायग्राम पे चलते हैं तो आपको क्लियर हो जाएगा। यहाँ पे ये वाली रेखा हो गई ज़ीरो डिग्री LATITUDE यानी कि ज़ीरो डिग्री अक्षांश। ऊपर कितनी होती हैं? ऊपर होती हैं नब्बे और नीचे होती हैं नब्बे। जैसा कि ज़ीरो डिग्री अक्षांश रेखा पृथ्वी को दो बराबर भागों में बांटती हैं तो ऊपर भी नब्बे होंगी और नीचे भी नब्बे ही अक्षांश रेखाएं होंगी। नब्बे LATITUDE ऊपर होंगे और नब्बे LATITUDE नीचे होंगे। ठीक है, तो कुल कितनी हो गई अक्षांश रेखाएं? अगर क्वेश्चन आए कि कुल कितनी हो गई अक्षांश रेखाएं, तो ऊपर नब्बे अक्षांश रेखाएं, नीचे नब्बे अक्षांश रेखाएं और एक ये जो बीच में ज़ीरो डिग्री अक्षांश रेखा है इसको ऐड करेंगे तो कुल कितनी हो जाएंगी? वन एट्टी वन कुल अक्षांश रेखाएं हो जाएंगी। ठीक है, ये एनपी क्या है? एनपी यानी कि नॉर्थ पोल और एसपी क्या है? एसपी यानी कि साउथ पोल। ठीक है, तो अब देखिए यहाँ पे आपको दिख रहा होगा भारत बना हुआ। तो भारत कहाँ पे है, ये क्या है, ये आपका नॉर्थ पोल है और ये हिस्सा क्या है, ये आपका नॉर्थ हेमिस्फीयर है, यानी कि उत्तरी ध्रुव, उत्तरी गोलार्ध है, ठीक है। उत्तरी ध्रुव तो एनपी हुआ, ठीक है, नॉर्थ पोल। उत्तरी ध्रुव, उत्तरी गोलार्ध ये है आपका, यानी कि नॉर्थ हेमिस्फीयर। तो भारत कहाँ पे हो जाएगा, भारत आपका नॉर्थ हेमिस्फीयर में हो जाएगा, यानी कि उत्तरी गोलार्ध में हो जाएगा। अगर क्वेश्चन ये पूछा जाए कि भारत अक्षांश रेखाओं के अकॉर्डिंग भारत की ग्लोब पर स्थिति क्या है, तब आप आंसर करेंगे उत्तरी गोलार्ध में भारत है, ठीक है। केवल अगर अक्षांश रेखाओं के आधार पर पूछा जाए तब, अगर अक्षांश रेखाओं के आधार पर पूछा जाए तभी आपका आंसर होगा उत्तरी गोलार्ध में भारत है, ठीक है। आगे देखिए, अब आगे अब आप देख रहे होंगे यहाँ पे भारत है और ये एक रेखा गई है। ये जो रेखा गई है जो भारत को काट रही है, यानी कि भारत के कई राज्यों से रेखा गुजर रही है, ये कौन सी रेखा है जिसका मान तेईस one by two degree N लिखा है। एन मतलब क्या होता है, नॉर्थ, ठीक है। तो तेईस one by two degree N ये इसका मान होता है। ये जो रेखा होती है इसी रेखा को कहते हैं कर्क रेखा, ट्रॉपिक ऑफ कैंसर, ठीक है। ये जो रेखा जा रही है जो भारत के कई राज्यों से गुजर रही है जिसका मान तेईस one by two degree north है, इसी को कहते हैं कर्क रेखा। ऊपर है ये तो नीचे भी कोई रेखा जा रही होगी, तो नीचे जो रेखा जाती है जिसका मान तेईस one by two degree S है, क्योंकि ये साउथ की तरफ है और ये नॉर्थ की तरफ थी इसलिए यहाँ पे एन लिखा, ये साउथ की तरफ है इसलिए यहाँ पे एस लिखा। तो तेईस one by two degree south जो नीचे साउथ की तरफ जा रही है ये आपकी मकर रेखा होती है। जो नॉर्थ की तरफ जिसका मान तेईस one by two degree north है वो आपकी कर्क रेखा होती है, ठीक है। I hope आपको समझ में आया होगा कर्क रेखा यानी कि ट्रॉपिक ऑफ कैंसर और ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉन मकर रेखा के बारे में। अब यहाँ पे इस डायग्राम को अगर हम लोग जूम करें तो देखेंगे कि ये जो कर्क रेखा है वो भारत के राज्यों से गुजर रही है। तो कितने राज्यों से कर्क रेखा गुजरती है, ठीक है, इसको अब हम लोग पढ़ेंगे। अब इसी को, इस डायग्राम को थोड़ा सा जूम करते हैं तो देखिए ये मैंने डायग्राम को जूम कर लिया, ये है कर्क रेखा, ठीक है, ये कर्क रेखा है। ये क्या है, ये आपका है उत्तरी गोलार्ध, नीचे क्या है दक्षिणी गोलार्ध। ये कौन सी लाइन है, ये लाइन है इक्वेटर, विषुवत रेखा, ठीक है, भूमध्य रेखा जिसे कहते हैं हिंदी में। अब इस डायग्राम को जब मैंने बड़ा किया तो यहाँ पे बड़ा करने के बाद देख रहे हैं आप कि ये इसको बड़ा किया, ये कई राज्यों से होकर गुजर रही है। तो कितने राज्यों से होकर गुजरती है कर्क रेखा, इसको अब हम लोग समझेंगे, ठीक है। ये मैंने भारत का नक्शा बनाया और जिन जिन राज्यों से कर्क रेखा होकर गुजरती है उसको भी यहाँ पे मैंने शो किया है। देखिए यहाँ पे ये कर्क रेखा जा रही है तो सबसे पहले गुजरात है, जैसे राजस्थान है। अब आप देखिए राजस्थान का थोड़ा सा पार्ट है केवल, ठीक है, थोड़े से ही पार्ट से कर्क रेखा गुजरती है। गुजरात से गुजर रही है पहला नंबर, दूसरा राजस्थान, ठीक है। तीसरा हो गया आपका मध्य प्रदेश, चौथा हो गया आपका छत्तीसगढ़, ठीक है, पांचवा हो गया झारखंड, छठा हो गया वेस्ट बंगाल, और ये त्रिपुरा है और यहाँ पे ये मिजोरम है। तो ये हो जाएगा सातवां त्रिपुरा और आठवां हो जाएगा मिजोरम। तो कुल कितने राज्यों से होकर गुजरती है कर्क रेखा भारत के? तो भारत के ये आठ राज्यों से होकर गुजरती है। अगर क्वेश्चन ये उठे कि कर्क रेखा भारत के कितने राज्यों से होकर गुजरती है, तो आंसर क्या हो जाएगा? आंसर हो जाएगा आठ राज्यों से। अगर ये पूछा जाए, अब तो ये क्वेश्चन हो गया, ठीक है। दूसरा क्वेश्चन ये भी बन सकता है कि किन, किस राज्य से, ठीक है, किस राज्य से ये कर्क रेखा सबसे लंबी गुजरती है। अगर आप इसी डायग्राम को ध्यान रखें तो सभी के आंसर मिल जाएंगे। देखिए ये जो कर्क रेखा है ये सबसे ज़्यादा लंबी किस राज्य में है? एमपी में है, ठीक है, एमपी में है। तो आंसर क्या हो जाएगा? मध्य प्रदेश। मध्य प्रदेश राज्य से सबसे लंबी गुजरती है ये कर्क रेखा। और अगर राज्य न्यूनतम सबसे कम लंबाई कर्क रेखा की किस राज्य से होकर गुजर रही है, तो वो हो जाएगा आपका राजस्थान। गौर से देखें तो राजस्थान से ज़रा सा ही ये कर्क रेखा गुजर रही है। तो सबसे कम लंबाई कर्क रेखा की किस राज्य से होकर गुजरती है, तो आ जाएगा आंसर राजस्थान। अगर सबसे लंबी पूछी जाए कर्क रेखा की लंबाई किस राज्य से होकर गुजरती है, तो आ जाएगा मध्य प्रदेश। तो ये हो बन गए आपके दो तीन क्वेश्चन। अब एक और क्वेश्चन उठ सकता है, वो ये उठेगा कि किस राज्य की राजधानी से ये कर्क रेखा होकर गुजरती है, ठीक है। तो देखिए झारखंड की राजधानी क्या होती है? झारखंड की राजधानी होती है रांची, ठीक है। झारखंड की राजधानी है रांची और ये जो कर्क रेखा है वो झारखंड की राजधानी रांची से होकर गुजरती है। यहाँ पे मानिए जो मैंने पॉइंट लगाया है ये है रांची। तो झारखंड में जो रांची है, रांची क्या है? झारखंड की राजधानी है और ये जो कर्क रेखा है वो झारखंड की राजधानी रांची से होकर गुजरती है। तो तीन तरह के क्वेश्चन बन सकते हैं, ध्यान रखिएगा। कुल कितने राज्यों से होकर गुजरती है कर्क रेखा? आठ राज्यों से। सबसे लंबी लम, सबसे लंबी लंबाई मतलब कि किस कर्क रेखा की लंबाई सबसे ज़्यादा किस राज्य से होकर गुजरती है, तो आंसर आ जाएगा मध्य प्रदेश। सबसे कम लंबाई कर्क रेखा की किस राज्य से होकर गुजरती है, तो आ जाएगा राजस्थान। किस राज्य की राजधानी से होकर कर्क रेखा गुजरती है, तो आ जाएगा आंसर रांची। I hope आपको समझ में आया होगा। अब हम लोगों ने समझ लिया अक्षांश रेखाओं के बारे में, यानी कि ग्लोब में अक्षांश रेखाएं ये होती हैं। कुल कितनी होती हैं? कुल 181 होती हैं अक्षांश रेखाएं, 90 ऊपर 90 नीचे और बीच में जो एक होती है 0 डिग्री अक्षांश, जिसे इक्वेटर कहते हैं, विषुवत रेखा कहते हैं, भूमध्य रेखा कहते हैं। ये आपने समझ लिया। कर्क रेखा और मकर रेखा को भी जान लिया। कर्क रेखा किन किन राज्यों से भारत से होकर गुजरती है इसको पहचान लिया। सबसे लंबी सबसे छोटी किस किस राज्य की राजधानी से होकर गुजरती है, इन सबको पढ़ लिया। अब हम लोग ये वाली रेखाओं के बारे में पढ़ेंगे, ठीक है। ये रेखाएं देशांतर रेखाएं होती हैं, ठीक है। तो देखिए ज़ीरो डिग्री LONGITUDE, जैसा कि आपने ऊपर पढ़ा था कि अक्षांश ज़ीरो डिग्री अक्षांश होता है जिसे इक्वेटर कहते हैं, उसी तरह से ज़ीरो डिग्री LONGITUDE भी होता है, यानी कि ज़ीरो डिग्री देशांतर रेखा भी होती है। यहाँ पे आप देख रहे हैं ये ज़ीरो डिग्री देशांतर रेखा है। भारत वहीं पे है। भारत कहाँ पे है? जैसे मैंने आपको बताया अक्षांश रेखाओं के अनुसार भारत की स्थिति उत्तरी गोलार्ध में है, ठीक है। उत्तरी यानी कि नॉर्थ, उत्तरी गोलार्ध में है। अगर पूछा जाए कि भारत की स्थिति ग्लोब पर क्या है, देखिए यहाँ पे अक्षांश वर्ड मैंने यूज़ नहीं किया है। ग्लोब पर अगर पूछा जाए तो ग्लोब पर भारत की स्थिति उत्तर पूर्वी है। ये आपका क्या है? ये आपका उत्तर है और ये क्या है? ये पूर्वी है, ये पश्चिम है और ये दक्षिण है। तो भारत कहाँ पे? पूर्व और उत्तर। तो आंसर क्या हो जाएगा? पूर्व में है और उत्तर में है, ठीक है। तो आंसर क्या हो जाएगा? भारत की स्थिति ग्लोब पर उत्तर पूर्वी है, ठीक है। I hope आपको क्लियर हुआ होगा। अगर क्वेश्चन आए कि देशांतर रेखाओं के आधार पर भारत की स्थिति क्या है, तो देशांतर रेखाओं के आधार पर भारत की स्थिति पूर्वी गोलार्ध पर होगा, ठीक है आंसर। अगर पूछा जाए अक्षांश रेखाओं के आधार पर भारत की स्थिति क्या है, तो अक्षांश रेखाओं के आधार पर भारत की स्थिति उत्तरी गोलार्ध पर है। अगर क्वेश्चन ये बन जाए कि भारत की स्थिति गोल ग्लोब पर क्या है, तो ग्लोब पर तो दोनों ही रेखाएं होंगी, तो ग्लोब पर भारत की स्थिति हो जाएगी उत्तर पूर्वी। I hope आपको क्लियर हुआ होगा भारत की स्थिति ग्लोब पर। अक्षांश रेखाओं के रेखाओं के आधार पर भी क्लियर हुआ होगा, ठीक है। अक्षांश रेखाओं के आधार पर, देशांतर रेखाओं के आधार पर, और अगर पूछ, पूछा जाए कि भारत की स्थिति ग्लोब पर डायरेक्ट, तो ग्लोब पर हो जाएगा आंसर उत्तर पूर्वी, क्योंकि भारत कहाँ पे? उत्तर में है और पूर्व में है, तो आंसर इसीलिए क्या हो रहा है? उत्तर पूर्वी हो रहा है। अब चलते हैं नेक्स्ट पॉइंट पे। अब यहाँ पे आपको दो डायग्राम दिख रहे होंगे, सबसे पहले इसको समझिए फिर इसको समझते हैं। देखिए ज़ीरो डिग्री जो LONGITUDE है वो ग्रीनविच से होकर गुजरता है। ग्रीनविच क्या है? ग्रीनविच एक स्थान है इंग्लैंड में। ग्रीनविच एक स्थान है इंग्लैंड में और ग्रीनविच स्थान पर ग्रीनविच ऑब्जर्वेटर होता है, जहाँ से ज़ीरो डिग्री देशांतर रेखा गुजरती है और इसी के आधार पर समय की गणना की जाती है। ध्यान रखिएगा, इंग्लैंड से आगे जितने भी देश होंगे वहाँ पे जो समय होगा वो इंग्लैंड से आगे होगा और जितने भी देश इंग्लैंड से पीछे होंगे वहाँ पे समय इंग्लैंड से पीछे होगा। ठीक है, ग्रीनविच के आधार पर ही समय की, विश्व के समय की गणना की जाती है। ग्रीनविच स्थान है एक इंग्लैंड में, ग्रीनविच ग्रीनविच स्थान पर ग्रीनविच ऑब्जर्वेटर होता है जहाँ से ज़ीरो डिग्री LONGITUDE रेखा जो होती है वो गुजरती है। ठीक है, अब नेक्स्ट यहाँ पे दूसरा डायग्राम समझिए। इस डायग्राम में आप देख रहे होंगे यहाँ पे भारत से एक देशांतर रेखा गुजर रही है जिसका मान है 82 one by two degree east. East क्यों लिखा है, मतलब कि ई क्यों बना है, क्योंकि ये पूर्व में है। ठीक है, देशांतर रेखा है और जिसका मान क्या है, ये जो रेखा जा रही है इसका मान है 82 one by two degree E. ठीक है, यानी कि ईस्ट। जिस इस रेखा को क्या बोलते हैं, इस रेखा को बोलते हैं मानक मध्याह्न रेखा। ठीक है, तो अब इसको अच्छे से समझेंगे हम लोग। देखिए, अलग-अलग स्थानों के स्थानीय समय में अंतर होता है। ठीक है, तो इस समस्या को दूर करने के लिए प्रत्येक देश में, ठीक है, प्रत्येक देश में एक मानक समय रेखा होती है और इसी मानक समय रेखा को मानक मध्याह्न रेखा कहते हैं। ठीक है, मानक समय रेखा के स्थानीय समय को सारे देश का मानक समय माना जाता है और हमारे देश में यानी कि हमारे भारत में 82 वन बाई टू डिग्री पूर्व यानी कि ईस्ट देशांतर रेखा को ही मानक मध्याह्न रेखा माना गया है। मानक मध्याह्न रेखा को ध्यान रखिएगा, ये जो मानक मध्याह्न रेखा है जिसका मान है 82 one by two degree east, मानक मध्याह्न रेखा को स्थानीय समय, स्थानीय समय यानी कि जो इसका, इस रेखा के स्थानीय समय, ठीक है, जो मानक मध्याह्न रेखा है जिसका मान है 82 वन बाई टू डिग्री पूर्व, इस रेखा के स्थानीय समय को ही भारतीय मानक समय, यहाँ पे आपको दिख रहा है लिखा हुआ भारतीय मानक समय, जिसे इंग्लिश में क्या कहते हैं, इंडियन स्टैंडर्ड टाइम IST कहते हैं। ठीक है, और भारतीय मानक समय, ये जो ग्रीनविच है, ये कौन सी लाइन है, ये ग्रीनविच से जो गुजर रही है LONGITUDE रेखा, तो ये जो भारतीय मानक समय है, ये जो भारतीय मानक समय है ये ग्रीनविच मानक समय से 5 घंटे 30 मिनट आगे रहता है, जो कि यहाँ पे मैंने लिखा हुआ है। ठीक है, ध्यान रखिएगा, भारतीय मानक समय ग्रीनविच मानक समय से 5 घंटा 30 मिनट आगे रहता है। अब यहाँ पे देखिए, जब ग्रीनविच पर 12 बज रहे होंगे दिन के, तब भारत में शाम के 5:30 बज रहे होंगे। इसीलिए यहाँ पे मैंने आपको बताया कि भारतीय मानक समय ग्रीनविच मानक समय से 5 घंटा 30 मिनट आगे रहता है। तो जब ग्रीनविच पर जब ग्रीनविच पर 12 बज रहा होगा दिन के, तब भारत में यानी कि हमारे देश में, इंडिया में शाम के साढ़े पाँच बज रहे होंगे। ठीक है, अब यहाँ पे इस डायग्राम को भी जूम कीजिए। अब ये जो मानक मध्याह्न रेखा है ये भारत से जब गुजरती है तो ये किन किन राज्यों और कितने राज्यों से होकर गुजरती है, इसको समझ। देखिए, मानक मध्याह्न रेखा जिसका मान 82 one by two degree east है, ये रेखा भारत के पांच राज्यों से, ध्यान रखिएगा भारत के पांच राज्यों से होकर गुजरती है। वो राज्य कौन-कौन से हैं, यहाँ पे देखिए, सबसे पहला उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, उड़ीसा, आंध्र प्रदेश। तो ध्यान रखिएगा, अगर क्वेश्चन पूछा जाए कि कितने राज्यों से होकर गुजरती है मानक मध्याह्न मध्याह्न रेखा जिसका मान 82 वन बाई टू डिग्री पूर्व है, वो पांच राज्यों से होकर गुजरती है। कौन-कौन से राज्य हैं? उत्तर प्रदेश है, मध्य प्रदेश है, छत्तीसगढ़ है, उड़ीसा है, आंध्र प्रदेश है। क्वेश्चन इस तरह से भी आ सकता है कि कोई एक दूसरा राज्य दे देंगे और पूछेंगे कि कौन सा एक राज्य जहाँ से 82 वन बाई टू डिग्री ईस्ट यानी कि मानक मध्याह्न रेखा नहीं गुज यानी कि गुजरती है, कौन किस राज्य से नहीं गुजरती। अगर इस तरह से क्वेश्चन पूछा जाए तो आपको ये पता होने चाहिए कि कौन-कौन राज्यों से ये रेखा गुजरती है, ठीक है, किन-किन राज्यों से होकर ये रेखा गुजरती है। अब देखिए यहाँ पे ये डायग्राम देखिए, यहाँ पे ये देशांतर रेखा है और ये कौन सी है, अक्षांश रेखा है। अक्षांश रेखा में कौन सी कर्क रेखा है और देशांतर रेखा में कौन सी है, मानक रेखा है। तो ये जो मानक रेखा है और जो एक कर्क रेखा है किसी न किसी राज्य में आकर टकराती होंगी, तो वो कौन सा राज्य है, वो राज्य है छत्तीसगढ़, जहाँ पर मानक रेखा और कर्क रेखा टकराती हैं। वो राज्य कौन सा है, वो राज्य है छत्तीसगढ़, इसको भी ध्यान रखिएगा। तो आज की वीडियो में हम लोगों ने, I hope आपको समझ में आया होगा, आज की वीडियो में हम लोगों ने देशांतर रेखाओं के बारे में, अक्षांश रेखाओं के बारे में समझा है, ग्लोब पर भारत की स्थिति क्या है अक्षांश रेखाओं के आधार पर भी समझा, देशांतर रेखाओं के आधार पर भी समझा है, दिन और रात होने का क्या कारण है इसको भी जाना है। वीडियो अच्छी लगी हो, आपके लिए हेल्पफुल रही हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ।